हेलो क्रेंज सर्शी काल सार है नू आप जिते गाजान दा अचार बनान लगें इंस्टेंट है जो तो बना लिया तो उसे खासा कदिया नू एदे सारे इंडिटेंट में नीचे लेख देते हैं उसे देख सागदिया आप सब तो बहला पैन गरम कर रहे हैं एदे चपा लेने एक चंचा तनिया एक चंचा जीरा एक चंचा सौंफ एक चंचा राई यह बिल्कुल अपा हलका रोस्ट करने रंग नीचेंज होंदे ना जे चाहूं जा तु सीन तो प्रीज शका सागदियों तेन-चार कांटी नेइधा प्रेच्ण रोस्ट कार लो तु पांडी सोख जा तोड़े खड़े रखांगी इनों अपर प्लेट देवे चुकाटेगे साइड ती राख दिन्या थंडा होंते पीस आंगे मैं थे फ्रेंज ले रही है तिन वड्डियां गाजरा थोड़े पीस में लियाद रहता है इनों अच्छी तरह तो कि मैं स्खा लिया है मैं पीपर ट मिसाला पीस लिया है जड़ा होनी अपकित्ता सी घजरां कड़े कड़े थार गया था मैंनों पीस वी जित्ते है देखो थोड़ा थोड़ा खड़ा है गा बिल्कुल पाउडर नी भनाया पैदा हुण वही सेम पैंदे विच अपमा दो बड़े चाम चे सरों दे तेल दे प एक पादे लिए दे डिखेश्चा इद रुखा चाह मंते लिया नाली थोड़े तोड़े को पीस ताल है ज है ढानी हैक थार अफस एक मेंने अपक ही शीच न ही आपकी रोस्ट और एक मिन्ट बार फिर मिसाल लिए पांगी पीरफ एक मिन्ट मिसालन पांगी UH बड़ा इसी बनाना पादने एक चमचा हल दी था एक की चमचा लाल मिर्च पारीया मैं थे एक की चमचा पारियां अम्चुर पाउडर ते नाली अपन जोड़े मिसाले पीसे असी ओननों पादने अच्छी तरह मिक्स कार दें ननों अपन बस मीडियम हीट रखने थे फ्रेंच दो मिनचे चार बन जान दा है इन्हों अच्छी तरह मिक्स कार देने ते हुन पादने एक चमचा पाई थे नामक नामक पिल्कुल एंड दे पाया मैं को करन तो पहला नहीं पाया नहीं ता पाणी शाड़ जोगा एथे में ग्यास ओफ क पार देते हैं प्रेंच ता इन्हों बस ठंडा हों ते आप डब्बे दे विच कड लेने ठंडा हो गया हुन डब्बे दे विच पाले नो कोई भी प्लास्क द लेलू जा काच दा कोई आ रहे तो आ देको ले विच पादने इस आप बहुत जाद तेल नहीं पाया जे तेल ज्यादा पाऊंगे ता है बहुत टाइम तक चुराग साखते हो पार है थोड़ा तेल चुको कित्ता होया है तेनो उदास के दिना चे बदिया ठीक रहे दा दासने कोशनी खराब हंदा दा जुदू ट्राइब करें तो सिए नो कमेंट सेक्शन दे विच दस्यों ताम कितन लगी रैस्पी सस्क्राइब करें मेरा चैनल लाइक करें प्लीज थेंक यू सो मच वीडियो देखर ली बहुत बहुत दानुवाद